Hello friends, JMD all solution में आपका स्वागत है। और आज के वीडियो में आपको बताने वाला हूँ एक प्रॉब्लम क्रिएट हो रहा है हम लोगों के साथ। कोई कोई एप्लीकेशन Open करते हैं या कोई सॉफ्टवेयर को Install करते हैं तो उसमें एक मैसेज आता है .NET Framework का, वो कोई वर्जन Install करने के लिए बोलता है। तो हम लोगों को उस प्रॉब्लम को कैसे फिक्स करना है, कैसे सॉल्व करना है, उसी के बारे में मैं आपको बताऊंगा। तो आइए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। यदि आप लोग मेरे चैनल पे नए हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और मुझे सपोर्ट कीजिए, ठीक है। तो आइए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। जैसे एक मेरा एप्लीकेशन है, मैं आपको दिखाता हूँ। यहाँ पे ये मतलब रन नहीं हो पा रहा है, Open नहीं हो पा रहा है। यहाँ पे मैं दिखाता हूँ आपको, ये Jio Flash Tool है एक, ये रहा, इसे हम रन करते हैं। ये देखिए, रन पे क्लिक करने के बाद कोई भी मैसेज हमको यहाँ पे नहीं मिल रहा है, ना ये रन हो रहा है ना Open हो रहा है। और किसी किसी में होता क्या है, जब आप इसे रन करोगे या Open करोगे तो आपको एक मैसेज आएगा, please install .NET Framework 4.1 या 4.2, 4.3, कुछ भी मैसेज आएगा। तो उसको हम लोग कैसे फिक्स करेंगे, तो आइए वीडियो को स्टार्ट करते हैं और देखते हैं ये सॉल्व किस तरह से होता है। तो आप लोगों को मैं लिंक दे दूंगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इसका, आप लोगों को ये लिंक Open करना, इस तरह का पेज Open होगा और आपको जो भी वर्जन वहां से डाउनलोड करने के लिए बोला जाएगा, आप यहां देखिए, यहाँ सारा वर्जन दिया हुआ, आप यहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं। तो मेरे सिस्टम में प्रॉब्लम आ रहा था ये 4.0 का, ठीक है, 4.0 Install करने के लिए बोल रहा था। तो हम लोग यहाँ से इसको डाउनलोड करेंगे, यहाँ से इस पर क्लिक करेंगे और क्लिक करने के बाद ये मेरा पेज Open होगा और यहाँ से हम लोग इस पर क्लिक करेंगे, यहाँ से हम लोगों का ये डाउनलोड हो जाएगा। डाउनलोड होने के बाद हम लोग करेंगे क्या, आइए आपको दिखाते हैं। ये मेरा डाउनलोड किया हुआ है, ये देखिए, ये डाउनलोड किया हुआ Microsoft Net Framework 4.0 all package. तो इसको मैंने एक्सट्रैक्ट करके रखा है, ये एक्सट्रैक्ट हो गया है। और यहाँ पे आपका सारा वर्जन, मतलब आपका पीसी का वर्जन जो भी हो, चौंसठ बिट हो या बत्तीस बिट हो, आप Install कर सकते हो। तो सबसे पहले मैं फर्स्ट वाला पे क्लिक करता हूँ और देखता हूँ इसका रिस्पॉन्स क्या आ रहा है, Install हो रहा है या नहीं हो रहा है। देखिए, इसे Open किया, आपको बारीकी से सारे पे ट्राई करना है, जो भी इंस्टॉल होगा उसे इंस्टॉल कर लेना है। तो फर्स्ट से हम लोग ट्राई करेंगे, फर्स्ट वाले पे क्लिक करेंगे और देखते हैं इसका रिस्पॉन्स क्या दे रहा है, इंस्टॉल हो रहा है या नहीं हो रहा है। ये देखिए इसमें ब्लॉकिंग इशू का प्रॉब्लम आ गया है, मतलब ये इंस्टॉल नहीं होगा। तो इसे हम लोग क्लोज करेंगे और सेकेंड वाले को रन करेंगे। थोड़ा सा टाइम लेगा ये, आप वीडियो पे बने रहें। इसे हम कैंसिल करेंगे क्योंकि ये मेरा ऑलरेडी यहाँ पे आ चुका है पहले वाला। तो यहाँ से I have read and इसको एक्सेप्ट करेंगे, इसको इंस्टॉल पे क्लिक करेंगे। ये देखिए इंस्टॉल होना स्टार्ट हो चुका है, थोड़ा टाइम लगेगा, तो आप वीडियो पे बने रहें, ठीक है। ये मेरा इंस्टॉलेशन कंप्लीट होने वाला है, वीडियो पे आप बने रहें। मैं आपको प्रैक्टिकली सब कुछ करके दिखाऊंगा कि मेरा जो पहले वाला टूल ओपन नहीं हो रहा था वो अब हो रहा है या नहीं हो रहा है, वो दिखाऊंगा, किस तरह से इसे सॉल्व करेंगे, पूरा फिक्स करेंगे। वीडियो पे बने रहें आप। और मैं एक बात आपको बताना चाहता हूँ कि यदि आपका, आपके पास मतलब कोई भी फ़ोन अनलॉकिंग सॉफ्टवेयर, कोई भी फ़ोन हो, ओप्पो, वीवो, रेडमी, उसके बाद सैमसंग एफआरपी के लिए, तो आप मुझसे कांटेक्ट कर सकते हो। मैं अपना ग्रुप लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, आप वहां से ज्वाइन हो करके। ये देखिए ये मेरा इंस्टॉलेशन कंप्लीट हो चुका है, इसे मैं फिनिश करता हूँ। अब मैं यहाँ पे चलता हूँ कि जो मेरा सॉफ्टवेयर ओपन नहीं हो रहा था उसे ट्राई करता हूँ, देखता हूँ वो ओपन हो रहा है या नहीं हो रहा। तो यहाँ पे मैंने क्लिक किया था, पहले भी आपको दिखा चुका हूँ, वो ओपन नहीं हो रहा था। ये मेरा टूल रहा, इसको हम रन करेंगे।
तो ये देखिए फाइनली मेरा ये इस मतलब Open हो चुका है, ठीक है। मेरा प्रॉब्लम फिक्स हो चुका है। आपका कोई भी सॉफ्टवेयर हो, कोई भी Install नहीं हो रहा है, यदि Open नहीं हो रहा, तो इस मेथड को आप अपना के मतलब ये प्रॉब्लम को आप फिक्स कर सकते हो, ठीक है। तो आज के वीडियो में इतना ही, मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।